उत्तर प्रदेश के बरेली में बीती रात अशोका फोम फैक्ट्री में तेज धमाके के साथ भीषण आग लग गई, जिसमें चार मजदूरों की जिंदा जलकर मौत हो गई, जबकि तीन की हालत बेहद गंभीर बनी हुई है और एक युवक अभी भी लापता बताया जा रहा है। फरीदपुर थाना क्षेत्र में स्थित ये एक फोम फैक्ट्री है, जिसमें केमिकल से फोम बनाने का काम होता था। बता दें, घटना के समय फैक्ट्री में डेढ़ सौ लोग मौजूद थे। सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस हादसे पर दुख जताया है और घायलों के उचित इलाज के निर्देश दिए हैं। वहीं आपको बता दें, ये फैक्ट्री फरीदपुर नेशनल हाईवे किनारे गांव मैगी नंगला में स्थित है। बुधवार शाम करीब साढ़े सात बजे यहां पर एक तेज धमाका हुआ, जिससे आग लग गई। धमाके के वक्त यहां पर डेढ़ सौ लोग मौजूद थे। आग लगते ही पूरी फैक्ट्री में अफरा तफरी मच गई। चारों तरफ चीख पुकार मच गई। हर कोई अपनी जान बचाने के लिए यहां से वहां भागने लगा। जिसे जहां जगह मिली वो वहां भागता हुआ दिखाई दिया। फोम फैक्ट्री होने की वजह से आग बेहद तेजी के साथ पूरी फैक्ट्री में फैल गई और उसे अपनी चपेट में ले लिया। वहां मौजूदा लोगों के मुताबिक आग की लपटें कई फीट ऊपर तक निकल रही थी। ये फैक्ट्री तीन शेड में चल रही थी। तेज धमाके की वजह से फैक्ट्री में लगे लोहे के भारी एंगल भी टूटकर नीचे गिर गए। दो घंटे में ही पूरी फैक्ट्री मलबे के ढेर में तब्दील हो गई। घटना की सूचना मिलते ही सीएफओ चंद्रमोहन शर्मा फरीदपुर और बरेली के बारह दमकल गाड़ियों के साथ मौके पर पहुंचे और आग का बुझाने का काम शुरू कर दिया गया। ये आग इतनी विकराल थी कि 20 फीट दूर लगी प्लास्टिक की शेड भी पिघल गई। वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ ने इस हादसे पर दुख जताया और पीड़ित परिवारों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की। इसके साथ ही उच्च अधिकारियों के घायलों के उचित इलाज मुहैया कराने का निर्देश दिया। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।